नमस्कार साथियों, आर एन एजुकेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हम पढ़ रहे थे Sanskrit भाषा, और Sanskrit भाषा में संस्कृत व्याकरण का हम अध्ययन कर रहे थे। और इसमें हमने Varn vichar पढ़ लिए। Varn vichar में हमने स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण पढ़ रहे थे। अब हम उन वर्णों का उच्चारण किस तरह से करते हैं वो हम तैयार करते हैं, वो सूत्र दिए गए हैं और पाणिनि जी के द्वारा बनाए भी गए हैं। अब देखिए हम नोट्स हम यहाँ से पढ़ रहे हैं। व्यंजन वर्णों का वर्गीकरण मुख्यतः दो आधारों पर किया, जैसे कि उच्चारण स्थानों के आधार पर। सबसे पहले हम उच्चारण स्थान के आधार पर करेंगे। सभी वर्णों के उच्चारण स्थानों को याद रखने के लिए निम्न सूत्रों की सहायता ली जा सकती है। सबसे पहले देखिए कि अकु है विसर्जनीय नाम कंठ, अकु है विसर्जनीय नाम कंठ है। जैसे देख ए आ दोनों शामिल है इसमें, और कु का मतलब है क वर्ग, और क वर्ग में क वर्गीय होता है। है देखिए है, और विसर्जनीय नाम विसर्ग हो जाएगा, यानी कि अ आ क वर्ग में क ख ग घ है और विसर्ग, इनका प्रयोग, इनका उच्चारण स्थान है वो कंठ है। किसका है? कंठ है, कंठा। तो अकु है विसर्जन नाम बोलिए उच्चारण स्थान, यानी कि उच्चारण आपको करना है अपने खुद से अ को ख ग घ है और विसर्जनीय नाम विसर्ग है। आगे देखिए धात्वी, यहाँ विसर्जनीय विसर्ग का उच्चारण स्थान कंठ बताया गया है। वह केवल अह इस अकार पर आश्रित होने से है। वस्तुतः विसर्ग का उच्चारण स्थान तथा आश्रयभूत वर्णों के अनुसार माना जाता है। पाणिनि शिक्षा में कहा गया है कि अयोगवाहा विज्ञेया आश्रय स्थान भागिनः, इस तरह से। अब आगे देखिए कि हम अगला सूत्र है दो नंबर, ईचु यशानाम तालु। ईचु ई छोटी और बड़ी ई, चू का मतलब है यहाँ पर च वर्गीय, च छ ज झ ञ, और आगे है य य और स श का उच्चारण स्थान तालु है। ईचु य सानाम, इन सभी का उच्चारण स्थान तालु ही होगा। ईचु य सानाम तालु। अगला देखिए तीसरा, तीन नंबर है रीटूर सनाम, रीटूर सनाम।
री बड़ी री और टू का ट वर्गीय ट ठ ड न और र र श श। यहाँ देखिए कि उच्चारण स्थान है वो मूर्धा होगा। री टू र शनाम इन सभी का मूर्धा उच्चारण स्थान होगा। री री ट ट ठ ड न र और श मूर्धा होगा। ठीक, आगे देखिए चौथा चौथा सूत्र है ललितुल सानाम, ललितुल सानाम दंताहा। लरी लरी त वर्ग त थ ध ध न ल ल स स, इनका उच्चारण स्थान है वो दंत होगा। क्या होगा? दंत होगा। लितुल सानाम दंताहा। आगे देखिए पांचवा सूत्र है उपूपधमानिया नाम ओष्ठो। उपूपधमानिया नाम ओष्ठो यानी कि उ छोटा हो बड़ा हो, पु प वर्गीय प फ भ म और उपधमानीय वर्ग यानी कि उपधमानीय यहाँ पर अर्ध प और फ है, इनके आगे हम अर्ध विसर्ग लगा देते हैं, अर्ध अर्ध विसर्ग बोलेंगे इसको, आधा विसर्ग, तो ये उपधमानीय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपधमानीय बोलते हैं इनको। का उच्चारण स्थान ओष्ठ होगा। उ उ प फ भ म म प फ, इन सभी का ओष्ठ होगा। उप उपधमानीय नाम ओष्ठ हो। इन सभी सूत्रों को अच्छी तरह से तैयार। उपधमानीय के बारे में हम जान लेते हैं कि प और फ इति पफाभ्याम अगर्ध विसर्ग सदृश उपधमानीय, यानी प फ है, प फ वर्गों से जो पूर्व है जब अर्ध विसर्ग सदृश चिन्ह है, ये अर्ध विसर्ग का चिन्ह है दिखा हुआ है, सदृश चिन्ह मतलब दिख, दे, साथ दिख रहा है, का प्रयोग कर दिया जाता है तो वह उसे उपधमानीय वर्ण माना मान लिया जाता है। स्पष्ट रूप से समझाया गया है इसमें और हम अच्छी तरह से जानकारी लेते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी शेयर भी करें। और हम आगे पढ़ेंगे उच्चारण स्थान के जो अन्य और भी रहे हैं वो हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे। इसके साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये व्याकरण कैसे लगे। बहुत महत्वपूर्ण। धन्यवाद।